Hi welcome to my channel. इस वीडियो में सॉल्व करेंगे question number five are the following statements true or false give reasons for your answer. तो पहले यहाँ पर दिया हुआ है कि every whole number is a natural number. तो हमें ये बताना है कि ये ट्रू है या फॉल्स है। तो पहले क्या करना होता है ना कि हमें देखना होता है कि ये फॉल्स है कि नहीं। तो क्या करिए, every whole number is a natural number. तो क्या करना है कि एक होल नंबर लीजिए और देखिए कि वो नेचुरल नंबर है कि नहीं। तो हम हमेशा ऐसा होल नंबर चूज करेंगे जो एक नेचुरल नंबर नहीं होगा। जैसे कि जीरो, जीरो क्या है, होल नंबर है, बट जीरो जो है नेचुरल नंबर नहीं है। इसलिए क्या होगा कि every whole number, every whole number तो नेचुरल नंबर नहीं हो रहा है ना, देयरफॉर दिस इज फॉल्स। ठीक है, every integer is a rational number. तो क्या सारा इंटीजर रेशनल नंबर होते हैं? तो एक बात ध्यान रखिएगा, इंटीजर में निगेटिव नंबर्स आते हैं, पॉजिटिव नंबर्स आते हैं, और वो सारे के सारे जो हैं रेशनल नंबर होते हैं डेफिनेटली। क्योंकि आप यदि माइनस वन लेंगे तब भी माइनस वन अपन वन लिख सकते हैं, मतलब रेशनल फॉर्म, रेशनल नंबर के फॉर्म में लिख सकते हैं आप। Minus two upon three, minus minus two रहेगा या फिर माइनस एट रहेगा, कुछ भी रहेगा, या फिर one two three four five six कुछ भी ले लेंगे, तो बिल्कुल इंटीजर्स क्या होते हैं, रेशनल नंबर होते ही हैं। तो this is definitely true. Every rational number is an integer. तो क्या सारे रेशनल नंबर इंटीजर होते हैं? तो बिल्कुल नहीं होते, क्योंकि वन अपान टू ये क्या है, वन अपान टू क्या है, एक रेशनल नंबर है बट इंटीजर नहीं है। तो बिल्कुल ये फॉल्स हो गया, सभी नहीं हो सकते, कुछ जरूर है लेकिन सारे नहीं है। Okay, every natural number is a whole number. क्या सारे नेचुरल नंबर होल नंबर है? Definitely yes, this is true. सारे नेचुरल नंबर क्या होते हैं, होल नंबर होते हैं, क्योंकि होल नंबर का सेट जो है ना बड़ा होता है नेचुरल नंबर के सेट से, क्योंकि नेचुरल नंबर में केवल होते हैं one two three dot dot dot, और लेकिन होल नंबर होते हैं zero one two three dot dot dot, मतलब कि जीरो भी आता है और वन टू थ्री भी आता है। तो बिल्कुल ही every natural number is included in this set, means every whole number, मतलब होल नंबर के सेट में। आगे बढ़ते हैं, every integer is a whole number. तो एवरी इंटीजर क्या होल नंबर है? No, yes, sorry, yes, no. <laughs> मतलब कि हाँ, सोचिए थोड़ा सा, सोचिए थोड़ा सा ना, सोचना होगा थोड़ा सा। Okay, every integer is a whole number. Every integer नहीं होता ना होल नंबर, क्योंकि इंटीजर्स में माइनस टू भी होता है, और माइनस टू तो होल नंबर है ही नहीं। तो इंटीजर हम माइनस टू लेने पर होल नंबर नहीं है, इसका मतलब कि एवरी इंटीजर जो है होल नंबर नहीं हो सकता, देयरफॉर दिस इज फॉल्स।
Okay, now every rational number is a whole number. क्या सारे रेशनल नंबर्स होल नंबर होते हैं? तो डेफिनेटली नहीं हो सकते। क्यों? क्योंकि रेशनल नंबर में हम लिख सकते हैं टू बाई थ्री, और टू बाई थ्री जो है होल नंबर नहीं है, क्योंकि होल नंबर में आता है zero one two three dot dot dot, तो टू बाई थ्री इसमें कहाँ होता है? तो डेफिनेटली ये भी क्या होगा? फॉल्स होगा। ओके, तो बहुत आसान था। Thank you so much for watching, comment जरूर करिएगा। Thanks again.